Hello friend, welcome back to my YouTube channel cooking blog में आप सभी का स्वागत है। तो आज हम बनाने वाले हैं कढ़ाई पनीर। तो देखिए यहाँ पे हमारी कढ़ाई पनीर कितनी अच्छी तरह से बन करके तैयार हुई है। तो चलिए देखते हैं इसको कैसे बनाते हैं। कढ़ाई पनीर तो वैसे भी सभी को पसंद है, जिसे हम रेस्टोरेंट में खाते हैं, बिल्कुल उसी स्टाइल में आज हम घर पर बनाएँगे। तो चलिए देखते हैं इसको कैसे बनाते हैं। तो कढ़ाई पनीर के लिए सबसे इम्पोर्टेंट है मसाले। तो यहाँ पे हमने गैस की फ्लेम को ऑन कर दिया है, तवे को रख दिया, उसमें हमने खड़ा धनिया दो चम्मच, एक चम्मच सौंफ, दो छोटी इलायची, कुछ मरीच के दाने और एक चम्मच जीरा डाल करके अच्छी तरह से इसको भून लेंगे। इनको चलाने के बाद इसमें हम अब लाल मिर्च, खड़े लाल मिर्च डाल देते हैं और इनको भी मीडियम फ्लेम पे हम भून लेते हैं। तो यहाँ पे देखिए मसाले हमारे अच्छी तरह से भून चुके हैं, इसमें से महक आ रही है। अब इसको हम निकाल लेते हैं। गैस की फ्लेम को हम बंद कर देते हैं। इसको हम दूसरी प्लेट में ठंडा होने के लिए निकाल देते हैं। फिर इसी तवे पे हम थोड़ा सा ऑयल डालेंगे और इसको चारों तरफ़ घुमा लेते हैं ताकि चारों तरफ़ तवे पे फैल जाए। अब इसमें कटे हुए दो प्याज हमने मीडियम साइज़ के काट रखे थे, उसको डाल देते हैं। फिर एक टुकड़ा अदरक का काट करके डाल देते हैं। फिर यहाँ पे छः सात लहसुन की कलियाँ डाल देते हैं और इनको बिल्कुल मीडियम फ्लेम पे हम ऐसे ही एक मिनट तक भून लेते हैं। फिर इसमें हम दो कटे हुए टमाटर डाल देंगे और इनको भी हम मीडियम फ्लेम पे ही चलाकर उलट पुलट करके इनको सॉफ्ट होने तक हम भून लेते हैं। तो यहाँ पे दो मिनट हो चुके हैं, हमारे प्याज और टमाटर हल्का हल्का बिल्कुल सॉफ्ट हो गया है। इनको हम चम्मच से अच्छी तरह चला लेते हैं और इनको हम एक मिनट के लिए ढक करके पका लेते हैं। इधर मिक्सी जार में हमने अपने मसालों को डाल दिया है, वो बिल्कुल अच्छी तरह से ठंडे हो गए थे। इनको बिल्कुल बारीक दरदरा पीसना है और दूसरे बाउल में हम ट्रांसफ़र कर लेते हैं। फिर इधर हम देखते हैं कि हमारे प्याज टमाटर बिल्कुल अच्छी तरह से सॉफ्ट हो गए हैं और इनको हम अब निकाल लेते हैं मिक्सी जार में। तो यहाँ पे हम इसको गर्म ही मिक्सी जार में डाल देते हैं और अच्छी तरह से इसका एक पेस्ट बना लेते हैं। तो यहाँ पे टमाटर प्याज का पेस्ट अच्छी तरह से बन गया, इसको हम दूसरी बाउल में निकाल लेते हैं। फिर इधर हम कढ़ाई को चढ़ा देंगे, उसमें हम सरसों का तेल डाल देते हैं। तेल हमारा पूरी तरह से गर्म हो गया है। अब इसमें हम कटे हुए पनीर, यहाँ पे हमने पनीर 500 ग्राम पनीर लिया है, उनको डाल करके हम फ्राई करते हैं। तो पनीर को देखिए हम लगभग पाँच छः मिनट तक ऐसे ही हाई फ्लेम पर फ्राई करते हैं। तो यहाँ पे अच्छी तरह से हमारे जो पनीर है वो फ्राई हो गए हैं। अब इसको हम निकाल लेते हैं।
तो पनीर निकालने के बाद हमने पहले से थोड़ा गुनगुना पानी करके रखा है, उसमें नमक डाल दिया है और उसी में हम पनीर को डाल देते हैं ताकि पनीर हमारे बिल्कुल सॉफ्ट रहेंगे, टाइट नहीं होंगे। तो यहाँ पे देखिए हमने पानी में पनीर को डाल दिया है और इसको अलग रख देते हैं। फिर इसी कढ़ाई में हमने एक शिमला मिर्च और एक प्याज, जिसके प्याज के हमने छिलके उतार उतार के इसको काटे हैं और इसको डाल करके हम फ्राई करते हैं। प्याज और शिमला मिर्च को बिल्कुल हम मीडियम फ्लेम पे कम से कम पाँच छः मिनट तक ऐसे ही फ्राई करेंगे। बहुत ज़्यादा इसको नहीं हमें पकाना है, बिल्कुल इसका क्रंच बना रहे, इस टाइप का हमें पकाना है, कच्चापन दूर हो जाए। और इनको हम ऐसे चला करके दोनों तरफ से सेक लेते हैं। तो यहाँ पे देखिए पाँच मिनट तक बिल्कुल मीडियम फ्लेम में पकाने के बाद इसको हम निकाल लेते हैं दूसरी प्लेट में। फिर इसी कढ़ाई में हम ऑयल डाल देते हैं और इसमें हम दो लौंग, दो दालचीनी का टुकड़ा और थोड़ी सी जीरा डाल करके तड़का लगा लेते हैं। तो यहाँ पे हमारा जीरा तड़क रहा है अच्छी तरह से। फिर इसमें हमने जो पेस्ट बनाया था टमाटर और प्याज का, उसको डाल देते हैं और इसको अच्छी तरह से बिल्कुल मीडियम फ्लेम पे हम इसको भूनेंगे। तो यहाँ पर प्याज को हम चला चला करके भूनेंगे ताकि प्याज हमारा नीचे पकड़ ना ले। इसको अच्छी तरह से बस चलाना है। फिर इसको हम ढक देते हैं। यहाँ पे हमने जो मसाले बनाए थे उसको हम डाल देते हैं। यहाँ पर एक चम्मच मसाला हम बचा लेंगे जिसको हमने दरदरा पीसा था, और इसको ऐसे ही दो मिनट के लिए हम ढक करके पका लेते हैं। तो यहाँ पे देखिए अच्छी तरह से प्याज टमाटर बॉयल आ रहे हैं। मसालों को हम मिक्स कर देंगे और इनको ऐसे पकाएंगे। अब यहाँ पर हम आधा चम्मच हल्दी पाउडर, एक चम्मच नमक डाल करके इसको अच्छी तरह से चला लेते हैं। बस कढ़ाई पनीर में हमें मसालों को 10 से 15 मिनट बिल्कुल मीडियम फ्लेम पे भूनना रहता है ताकि उसका फ्लेवर बिल्कुल अच्छा आए। तो यहाँ पे हम मसालों को बार-बार चला करके देख लेते हैं, नीचे लग ना जाए। यहाँ पे जो हमने टमाटर और प्याज की प्यूरी बनाई थी उसमें थोड़ा सा पानी डालकर हम डाल देते हैं उसको धुल करके, ताकि मसाला हमारा नीचे लगे ना। और इसको फिर अच्छी तरह से चलाएंगे। मसाले हमारे बॉयल आ रहे हैं, इनको बार-बार बस हर दो मिनट पे हमें चलाना है अच्छी तरह से। फिर इसको हम ढक देते हैं। यहाँ पे हमने काजू ले ली हैं, आठ नौ काजू, और उसको हम पीस लेते हैं। यहाँ पे सब लोग मलाई डालते हैं, तो हमारे पास मलाई नहीं थी तो इसलिए हमने काजू का पेस्ट बना लिया है। काजू का पेस्ट बनाने के बाद अब इसमें हम डाल देते हैं और इनको अच्छी तरह से मिक्स कर लेते हैं। मलाई के जगह पे काम करता है, इसका फ्लेवर बहुत अच्छा आता है। एक बार आप लोग डाल करके ज़रूर देखें। मलाई ना डालकर आप लोग काजू का पेस्ट डालें, ये बहुत अच्छा इसका टेस्ट आता है।
और इनको अच्छी तरह से चला लेते हैं। फिर इसको हम पाँच मिनट तक ऐसे ढक देंगे। और देखिए यहाँ पे हमारे मसालों में अच्छी तरह से ऑयल आ रहे हैं। अब यहाँ पर थोड़ी सी हम कस्तूरी मेथी क्रश करके डाल देते हैं, जिसके इसका फ्लेवर और अच्छा आएगा। और कस्तूरी मेथी डालने के बाद इसको हम एक बार फिर चला करके इसमें कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर डाल देते हैं एक चम्मच और ढक देते हैं। फिर इसको एक बार यहाँ पे हम चला लेंगे तो यहाँ पे मसाले अच्छी तरह से हमारे पक गए हैं, ये नीचे कढ़ाई में लग रहे हैं। अब यहाँ पर हम इसमें पानी डाल देते हैं। तो जैसे कि आप जानते हैं कि कढ़ाई पनीर में ज़्यादा पानी नहीं होता है, इसकी ग्रेवी बिल्कुल थिक होती है। तो हम थोड़ा यहाँ पे पानी डाल दिए हैं, अपनी आवश्यकता के अनुसार आप डाल सकते हैं। तो यहाँ पे हमने शिमला मिर्च और प्याज जो भुने हुए हमारे रखे थे उसको डाल दिया है। और डालने के बाद इसको हम मीडियम फ्लेम पे ही पाँच मिनट तक फिर ढक करके पका लेते हैं। फिर यहाँ पे अच्छी तरह से हमारे मसाले में बॉयल आ रहा है पानी डालने के बाद। अब अच्छी तरह से पक गए हैं। अब इसमें हम अपने फ्राई किए हुए पनीर डाल लेते हैं, जिसको हमने पानी में से निकाल रखा है। और इसको एक बार चला करके हम फिर ऊपर से हमने जो मसाला बचा रखा था, जो जिस मसाले को हमने दरदरा पीसा था धनिया पाउडर को, उसको ऊपर से डाल देते हैं। इसका फ्लेवर और अच्छा आएगा, ये खाने में बहुत ही टेस्टी लगेगा। अब इसको हम फिर ढक देते हैं और इसको मीडियम फ्लेम पे हम ढकने के बाद ऐसे ही तीन मिनट तक ऐसे पकाएंगे। तो यहाँ पे देखिए कढ़ाई पनीर हमारी अच्छी तरह से बन करके रेडी है। अब इसके ऊपर से हम थोड़ा सा हरा धनिया काट करके डाल देते हैं और इसको हम ढक देते हैं। फिर इसको हम सर्विंग बाउल में ट्रांसफ़र करते हैं। तो यहाँ पे देखिए कितनी।